नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। पिछले वीडियो में हमने शर्ट कंप्लीट करी थी, इस वीडियो में हम इसका कॉलर बना के और चढ़ाएंगे। देखिए कॉलर बनाने के लिए सबसे पहले हमको शुरुआत कहाँ से करनी है। ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं इसमें ये चिपका हुआ है, ये हमारा ऊपर का है, ये उल्टा चिपका है और ये नोक दिख रही है, ये हमारा ऊपर का है, ये हमारा जो है ऊपर का है और ये वाला जो है नीचे का है। तो हमको क्या करना है, जो नीचे वाला है वो हमको जड़ से काटना होता है, तो हम इसको काट रहे हैं। तो उसके बाद इधर साइड से अब हमको क्या करना है, इसको इसके अंदर हमको दबाव चाहिए तो इसको हमको निकाल लेना है ध्यान से। यहाँ पर कम है दबाव तो थोड़ा सा हम दोनों में बराबर करके निकालेंगे। तो ये हमारा निकला है। यहाँ पर हम एक कट देंगे दो, ताकि हमको पलटने में ये आसानी रहे। तो हमको सबसे पहले करना क्या होगा, सबसे पहले इसमें हम सिलाई लगाते हैं। ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं नीचे का, इसमें हम ऐसे करके पैर की सिलाई लगाएंगे, तो इस तरीके से घुमा के। तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं। उसके बाद हम इसको कगर बिल्कुल ऐसे करके करना है और इस पर सिलाई लगाना है। जैसे ये गुलाई में है वैसे ही हमको गुलाई में सिलाई लगाना है। तो ये हमने सिलाई लगा दी। उसके बाद अब हमको ये मार्जिन काट देना है, क्योंकि इससे जो है हमारी पट्टी एक तरफ खिंचाव रहता है, तो ये काट देंगे तो इससे एकदम अच्छे से बैठ जाती है। अब हमको क्या करना है, इसमें हम सिर्फ पैर पर दबाव रखेंगे, बाकी हम छांट देंगे। पैर का दबाव इस तरीके से निकाल लेना है। ये उसके बाद हमको बेन पट्टी का जो बीच सेंटर का कुटका है वो हमको लगा लेना होता है। ये इसको हमने लगा लिया। अब हमारी ये बेन पट्टी कंप्लीट हो गई। अब हमको कॉलर की बारी, ये जो सीधा वाला हिस्सा देख रहे हैं इधर से हमको कॉलर इस तरीके से रखना है। ये जो जड़ से हमने काटा है ये नीचे का है हिस्सा, तो हमको इस तरीके से रखना होता है और उसके बाद हम इसकी यहाँ पर सिलाई लगाते हैं। पेस्टिंग से थोड़ा सा समझ लीजिए एक एम एम हमको इधर हटा के लगाना होती है सिलाई, ताकि पेस्टिंग की हमारी जो लब जो है वो ना चमके और फर्स्ट क्लास सिलाई लगे। ऊपर से लब नहीं चमकना चाहिए ऊपर साइड की। तो इसकी जब नोक पे आए तो एक टाका पीछे ही रोक लेना है, क्योंकि यहाँ पर हमको धागा डालना होता है नोक निकालने के लिए।
तो यहाँ पर आए, अब हम इसमें धागा डालते हैं। तो जैसा कि ये यहाँ से हम धागा तोड़ेंगे और डबल चाहे सिंगल आप कैसा भी डाल सकते हैं। अब बूट उठाना है आपको, इसके बिल्कुल जड़ तक ले जाना है इस तरीके से, और फिर एक टाँका और लेना है नोक पे बिल्कुल, और इसको धागे को खींच लेना है। तो उसके बाद हमको ये उठाना है कॉलर और उसके बाद इधर साइड में रख देना है। और ध्यान रहे हमारी नोक पे टाप नहीं देना चाहिए, वरना हमारा धागा निकल जाएगा। उसके बाद नीचे वाला पल्ला हल्का सा खींचते रहना है, नीचे का जो अस्तर है यानी कि, क्योंकि वो हमारा नम होगा होता है अगर हम इसको टाइट नहीं रखते हैं तो, और उसी हिसाब से फिर हमारी फिनिशिंग नहीं आती है कलर में बैक साइड में। अब इसके बाद हमने देखिए इस तरीके से हल्का सा टाइट रखा और इसको दबा लेना है ऐसे ही, और फिर जो है हम सिलाई लगाते हैं। उसके बाद हमको इधर वाले में भी वैसे ही प्रोसेस करना है जो हमने उधर साइड में करा था। इसको भी हमको ऐसे निकाल के धागा डाल लेना है। अब उसके बाद यहाँ पर देखना है हमारी नम वगैरह तो नहीं आ रही इसमें, तो ऐसा करके प्लेन बिल्कुल रखना है और उसके बाद टाइट नीचे वाला हिस्सा, और उसके बाद हम सिलाई लगाते हैं। यहाँ पर टाँकी लगा लेना है। ओके, तो ये हमारी सिलाई लग गई। अब हमको क्या करना है, पैर भर दबाव रखना है, बाकी इसका छांट देना है। नोक पे आप कम से कम दबाव रखें, उससे क्या है हमारी नोक पे मोटापन नहीं होता है, कपड़ा कम होगा तो मोटापन नहीं होगा ज़्यादा, तो उससे हमारी नोक बहुत ही अच्छी निकलती है। तो इस तरीके से इसको छांटने के बाद अब इसको हटा देना है। चाहे तो आप इसमें प्रेस भी लगा सकते हैं, ऐसे वैसे प्रेस लगाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उल्टी तरफ देखिए बिल्कुल ही चिकना एकदम साफ है। अगर इसमें नम वगैरह होती तो हमारी बाद में नम आती, पर इसमें है नहीं। तो उसके बाद हमको ऐसा करके करना है इसको, और फिर उसके बाद जो है हमको ऐसा करके उंगली से इसको इतना निकाल लेना है। अब इसके बाद हमको, हम निकाल नहीं सकते इसे, क्योंकि कैंची वगैरह डालेंगे तो नोक पे धागा कट सकता है हमारा सिलाई वाला, तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाएगी, हमारा कलर ख़राब भी हो सकता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, ये धागा हमको डालना होता है। अब इसके बाद हमको इससे खींच लेना है और ये हमारी फर्स्ट क्लास देखिए नोक निकल आई, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये एक ट्रिक होती है, इसका इस्तेमाल ज़रूरी होता है करना। उसके बाद हम इसको लेंगे और इसको भी ऐसे ही निकाल लेंगे। उसके बाद चाहें तो आप इस पर नाखून लगा सकते हैं, और नहीं लगाएंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हमने एक एम एम की हमने बताया थोड़ी सी हटा के सिलाई लगाएंगे तो उससे आपकी लब वगैरह नहीं आएगी, ऊपर चमकेगी। उसके बाद हमको नीचे का पल्ला उसको खींचते रहना है उधर के लिए और ऐसे करके रखना है ताकि लब वगैरह ना चमके। अब हम पैर की सिलाई यहाँ पर लगाते हैं।
तो दोस्तों इसके बाद हमको यहाँ पर ऐसे करके लगाना है और इसके बाद इसको खींच लेना है ताकि कगर हमारी बनती रहे। और पैर की यहाँ पर सीधी सिलाई लगाना होती है, एक ही बार में धागा टूट गया आपका तो धागा नहीं टूटना चाहिए कॉलर पे, क्योंकि उससे जोड़ आ जाता है और जोड़ से सिलाई खुल जरूर जाती है। अगर यहाँ पर आप टाँकी मारेंगे तो बहुत ही बेकार लगती है। जब यहाँ पर सिलाई लगाएं तो हल्का सा धागा खींचते रहें, इससे जो है नोक एकदम परफेक्ट बैठती है। इस तरीके से ये देखिए हमारा कॉलर बन गया। अब हम उल्टी तरफ भी आपको दिखाएंगे कितनी फिनिशिंग है इसमें। यहाँ पर लाए, अब हम इसको जब इधर वाली सिलाई लगाएं तो हल्का हल्का कपड़ा इधर के लिए निकालते रहें बाहर। तो ये हमारा काम हो गया। अब हमको क्या करना है, इसको नीचे वाले कपड़े को जड़ से निकाल देना है। इसमें हमको मार्जिन नहीं रखना होता है, इसका आपको ध्यान रखना है। ये हो गया। अब ये है, हम इसको अभी नहीं काटेंगे, इसको अभी हम ऐसे ही छोड़ देंगे। चाहे तो आप निकाल सकते हैं इसको, इसको बाद में निकालेंगे हम, तो चाहे तो आप निकाल भी सकते हैं। चलिए हम निकाल देते हैं। तो देखिए ये हमारा चिपका हुआ है उधर साइड का है, और ये वाला जो है हमारा है उधर साइड का उल्टी तरफ का। अब इसमें हम प्रेस लगाएं तो एक और भी एकदम अच्छा हो जाएगा, ये दोनों तरफ बिल्कुल प्लेन था हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें बी सेंटर का हमको निशान लगाना है, इसको मिला के और एक फुटका दे देना है, नोच वगैरह जो भी। उसके बाद हमको इस तरीके से रखना है। अब यहाँ पर रखने का एक चीज़ और ध्यान रखें आप, जब यहाँ पर रखें तो इसका ध्यान रखें कि हमारा पैर भर कॉलर बढ़ती होना चाहिए स्टोन से, ये जैसा कि हमारा ये है। अब ऐसा नहीं है आप इतना आपने दबाव ले लिया बहुत ज़्यादा तो पैर भर ये नहीं है बढ़ती, तो पैर भर बढ़ती रहना चाहिए। कॉलर काटें तो इसका भी ध्यान रखें कटिंग करते समय, क्योंकि स्टोन के बराबर कॉलर रखेंगे तो जब हम कॉलर को पलटेंगे बाद में तो हमारा स्टोन नहीं दिखना चाहिए, सिर्फ कॉलर दिखे। तो इसीलिए पैर भर हमको चौड़ा रखना होता है इसको। तो जैसा कि इसमें है तो सेंटर भी सेंटर का दोनों का निशान लगा लिया हमने। अब उसके बाद जो है हम इसको सिलाई लगाते हैं। यहाँ से खींचना नहीं है किसी पल्ले को। और यहाँ पर आपको छोटा बड़ा अगर प्रॉब्लम लगे तो देखिए ये निशान लगा हुआ है, इसके इसके हिसाब से आप कुटका भी लगा सकते हैं यहाँ पर, जैसा कि ये है, मतलब इसको आपको मिलाना है तरीके से, ये देखिए बराबर करके, और ये हम ये देखिए ये निशान वगैरह भी आप लगा सकते हैं। तो इसमें लगा हुआ है बिल्कुल है नहीं से। अब यहीं से हम इसको लगाएंगे इधर साइड से।
तो इस वाली उंगली को हमको रखना होता है ऐसे और हल्के हल्के से घुमाना होता है, क्योंकि कॉलर जो है हमारा गोल होता है इसलिए। तो ये हमारा काम हो गया इतना। अब हमको क्या करना है, ये जैसे कि हमारी स्टोन गुलाई में है तो ये हमारा कपड़ा भी देखिए गुलाई में कटा हुआ है, तो इसको हमको गुलाई में ही बिल्कुल रखना है। गुलाई में रखेंगे तो इसमें देखिए ये बिल्कुल बैठ गई। अगर आप सीधा सीधा रख देंगे ऐसे करके तो क्या है, इसमें नीचे नम आ जाएगी बनाने के बाद। तो जब गोल में है तो गोल में ही रखना है। तो आधा सूत हम यहाँ पर चाक खोल देंगे, इससे हमारा ठोका बहुत ही अच्छा निकलेगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। जब आप ये सिलाई लगाएं तो सिलाई के ऊपर सिलाई रहे और नीचे वाला पल्ला खींचते रहें। यहाँ तक तो हम उधर ऊपर के लिए लाए, अब नीचे के लिए जैसे जो कटा हुआ है ऐसे ही सेम आपको जड़ना है। उसके बाद हम एक बार ऐसे करके रखेंगे और बराबर कर लेंगे। यहाँ पर भी हमने चाक खोल दिया। अब इसको हम पैर भर रखेंगे, बाकी को छांट देंगे। तो इस तरीके से ये जो है हमने कंप्लीट करा है। अब उसके बाद ये कैंची से हमको नोक निकाल लेनी है। और ये हमारा देखिए दोनों तरफ इस तरीके से फर्स्ट क्लास बैठ गया। तो हम पैर लगाएंगे। अब पैर की सिलाई यहाँ तक ही हमको लगाना होती है, ये जो सिलाई है यहाँ से ही ऐसे करके ले जाएंगे। तो यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। बहुत से लोग सिर्फ लपकी लगाते हैं तो लपकी भी लगा सकते हैं, लेकिन वो उसकी स्टोन थोड़ी सी चौड़ी होती है और कॉलर जो है थोड़ा सा अलग तरीके से वो बनता है, सीधी सीधी नोक होती है, वो रेडीमेड वाला होता है। और रेडीमेड में जो है कपड़े वाली पेस्टिंग पड़ती है, ये बुकरम वाली पेस्टिंग नहीं पड़ती है। उसमें वो कपड़ा होता है, जैसे कि सामने की पट्टी होती है, ऐसी पेस्टिंग होती है मोटी, तो उसका बनता है, तो उसका भी बहुत ही बेस्ट रहता है कलर। तो इस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। आप देखिए पीछे की साइड में कहीं नम आ रही, बिल्कुल ही नहीं आ रही है। अब हम इसको चढ़ाएंगे तो एकदम फिनिशिंग के साथ देखिए ये हमारा तैयार हो गया है। अब अभी हमने इसमें प्रेस वगैरह कुछ नहीं लगाई है, तो तब भी देखिए ऐसा ही बैठा है, नम नहीं आ रही। अगर नम आती है आपकी तो कलर बहुत ही बुरा लगता है।
तो अब हमको क्या करना है, सिंपल सा चाक से निशान लगा लेना है। पेन से आप ना लगाएं, पेन अगर कॉलर पे चल गया धोखे से तो वो छुटता नहीं है। तो चाक सबसे बेस्ट रहती, चाक से आप निशान लगाएं। चाक क्या है बाद में निकल जाती है, बनाते बनाते ही चाक निकल जाती है, तो जो है चाक बेस्ट रहती है। उसके बाद आपको ये अच्छे से निशान लगा लेना इसके किनारे पे, और इसी पर ही सिलाई लगाना है। तो ये देखिए हमने निशान लगा रखे हैं, तो इससे एक अंदाज़ा हो जाएगा अगर आप नए हैं अब या वैसे भी आपको निशान लगा के ही लगाना चाहिए, इससे आपकी सिलाई एकदम बराबर बैठेगी। तो उसके बाद हमको सिर्फ पैर भर दबाव लेंगे तो उतना ही रखना है, बाकी हमको छांट देना है। तो ये जो है हम इसको छांटे दे रहे हैं। तो ये हमारा इतना काम हो गया। अब हमको क्या करना है, इसको बीच का कुटका ऐसे बराबर करना है आपको। उसके बाद जो है बीच का कुटका ये लगा लेना है। ये हमारा कॉलर कंप्लीट हो गया है और इधर साइड में भी। तो अब हम अगले पार्ट में इसको हम चढ़ाएंगे। तो चढ़ाने में आपको जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल ही डिटेल से समझाएंगे, इसीलिए क्योंकि उसमें टाइम फिर लगेगा अगर डिटेल समझाएंगे। और ऐसा ही हम चढ़ाएंगे तो फिर तो तुरंत ही चढ़ जाएगा ये, लेकिन डिटेल से आपको समझाएंगे तो आपको अच्छे से सब कुछ समझना, समझ में आना चाहिए तो सही रहता है। तो इसीलिए हम अगले पार्ट में इसको कलर को चढ़ाएंगे। तो और दोस्तों इसके पिछले वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उससे जो है आपको पूरी जानकारी हो जाएगी कि शर्ट किस तरीके से बनाते हैं। तो अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।